मुरादाबाद जिन्पत के भोजपूरे लाके में एक कच्रे का काम करने वाले फिरोज आलम ने गोदाम स्वामी सरकार हुसैन पर एक कच्रे के पचास कट्टे चोरी करने का आरोप लगाते हुए सीयो ठाकुर द्वारा को परातना पत्र दिया है मामले में निस्पक्ष जांच की मांग की गई है दरसल आपको पता दें कि मुरादाबाद जिन्पत के भोजपूरे लाके में रहने वाले फिरोज आलम ने बताया कि बीते दिनों उन्होंने भगतपूर थाना शेत्र में सरका को रिलीज करा लिया और सील खुलवा दी फिरोज का आरोप है कि जिस गोदाम में पुलिस द्वारा सील लगाई गई थी उस वक्त 180 कट्टे थे जिसमें से 50 कट्टे चोरी हो गए जिसकी कीमत धाई लाक के आसपास है फिरोज ने बताया कि उन्हें पूरा शक है कि उनकी ए कच्टे के 50 कट्टे गोदाम स्वामी सरकार हुसेन द्वारा चोरी किये गए हैं इस संबन को लेकर पेडित ने सीओ खढ़ाकुर द्वारा को मामले में शिकायती पत्र दिया है और मामले में जिल अप्रिशाशन से निश्वक्ष जांच की कारवाई की मांकी है में जाके देखा तो पचास कट्टे कम जिसमें ड्हाइलाग पर माले और मिजे सक है सरकार हुसेन पर जी सरकार हुसेन नगला कर रहने माले मतलब यह जिसका किराय पर ले रखता गुदाब उसील कब लगी तिया अपको सेल 25 महीं आपको पता कब चलाई है अपका कम हुए जी फिर दूसरे महीने की बीच तारिक में मैंने रिलीच करवाया था पूर्ट से और जब हम पहुचे तो जो तरवाजा खुला हुआ था उसके लिए खोल लगा था आने जाने के लिए हमने जाकर देखा तो हमारा माल गायब था आप लिए जादो कि आपके जो एक्स आप जादो कर दो जो जी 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 तरहां थाई लाग रुपे अपक्या चाहते हैं साब इसकी जाच करी जाएं कैमरों में समाल गायब खुड़ा और जामार आमारा माल मिल जाए तो आप शीकाइदी पत्र दें जी जी आपने बादरि क्या बादर्रिक्या आप अब आज उसने ग जागो जिला परशासन से यह कहना चाहता हूं साम मेरी मदद हो जाए और मेरा माल मिल जाए